Welcome back. तो लास्ट क्लास में हम लोग देख रहे थे कि accounting equation क्या है और accounting equation के अंदर हम लोगों ने देखा capital plus liability is equal to assets. इस accounting equation को बनाने के लिए दो प्रिंसिपल का मेन योगदान है। सबसे पहला सिद्धांत है हमारे पास में डुअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल। हर चीज के दोहरे प्रभाव होंगे, या तो वो कैपिटल प्लस लायबिलिटीज में इंक्रीज करेगा और साथ के साथ एसेट्स के अंदर भी चेंज लेके आएगा। दूसरी चीज हमने देखी डुअल पर्सनालिटी या डुअल एंटिटी। बिजनेस और बिजनेसमैन अलग है, इसलिए कैपिटल का क्या मीनिंग है यहाँ पे वो हम लोगों को समझ में आया ना। अब हम कुछ ट्रांजैक्शंस के ऊपर चर्चा करते हैं और आज थोड़ा एग्जाम्पलरी आगे बढ़ते हैं। लेट्स से मैं capital plus liability equal to assets की बात कर रहा हूं और उसके अंदर मैंने लेट्स से एक एग्जाम्पल लिया था, याद हो तो पिछली क्लास में, कि सौ रुपए मैं से मैं बिजनेस स्टार्ट कर रहा हूं, है ना, बिजनेस स्टार्ट के लिए लिए यूज में, ठीक है ना। हंड्रेड रुपीज का मेरे पास में क्या हुआ, कैपिटल, लायबिलिटीज एक्सटर्नली मैंने कुछ ली क्या नहीं, और मेरा कैश कितना है साहब, वापस से हंड्रेड रुपीज का। ये मेरी कैपिटल हो गई, ये मेरी लायबिलिटीज जो कि निल है, और एसेट्स हो गई, और एसेट में स्पेसिफिकली बात करूं तो ये क्या चीज है साहब, कैश है ना। अब मैंने क्या किया, वो सौ रुपए देकर के मान लेते हैं कुछ गुड्स खरीद लिए। लेट्स से मैंने एक टोकरा एप्पल खरीद लिया। Now the point is hundred rupees का मेरे पास में स्टॉक आ गया है, यानी यहां पे प्लस हंड्रेड हो गया, क्या मेरे पास एप्पल का स्टॉक आ गया, लेकिन मेरे पास में वापस हंड्रेड रुपीज कम चले गए, कौन से, कैश के। Now the point is that कि हंड्रेड रुपीज कैश के कम हो गए, हंड्रेड रुपीज एप्पल का यानी स्टॉक बढ़ गया। इक्वेशन में क्या चेंज हुआ, कुछ भी नहीं, हंड्रेड कैपिटल एम्प्लॉयड थी, बस एसेट्स के अंदर प्लस माइनस हंड्रेड हो गया। अकॉर्डिंगली टोटल जो है वो हंड्रेड की हंड्रेड रही। नाउ इसके बाद में मैंने क्या किया, वो हंड्रेड रुपीज का जो मेरे पास में क्या था, एप्पल का स्टॉक पड़ा हुआ था, वो मैंने सेल आउट किया वन फिफ्टी रुपीज के अंदर। पॉइंट इज मेरे पास में कितने रुपीज आ रहे हैं, वन फिफ्टी कैश आ रहा है, लेकिन मेरे पास से क्या जा रहा है, हंड्रेड रुपीज का स्टॉक जा रहा है एप्पल का। अब एक बात नोटिस करें कि हंड्रेड रुपीज का माल मैंने एक सौ पचास में बेचा, प्रॉफिट कितना हुआ, फिफ्टी रुपीज। इस प्रॉफिट पे हक किसका है, एक्सटर्नल लोगों का नहीं, यहां पे हक है ओनर का, बिजनेसमैन का, owner fund, that means capital. तो हंड्रेड रुपीज के अंदर हमारा पर्टिकुलर कैपिटल था, फिफ्टी रुपीज का उसमें प्रॉफिट एड अप हो गया।
अकॉर्डिंगली फिफ्टी रुपीज जुड़ गए, प्लस जीरो, अभी भी एक्सटर्नली कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, तो हमारे पास में क्या रहा साहब, हमारे पास में 100 प्लस 150 माइनस 100, दैट मीन्स 150। और यहाँ भी टोटल कितनी है, 150 प्लस 0, अकॉर्डिंगली 150। तो यह मैच हो चुका है हमारे पास में। ये सारे एस्पेक्ट आपको समझ में आने लगे होंगे कि कैसे accounting equation वर्कआउट की जाती है। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं। Let's say मैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। कंपनी के अंदर क्या है, हमारे पास शेयर कैपिटल है, let's say 1 lakh rupees का शेयर कैपिटल है। अब इन्होंने डिबेंचर्स जारी किए, ठीक है, 1 लाख रुपीस का शेयर कैपिटल है और 1 लाख की हम लोगों ने क्या कर रखी है, फिक्स्ड एसेट खरीद रखी है, let's say land and building खरीद रखा है। डिबेंचर्स इन्होंने क्या किए, जारी किए। डिबेंचर्स जारी करने से क्या होगा, लाइबिलिटीज इंक्रीज होगी, एक्सटर्नल लाइबिलिटीज इंक्रीज होगी। एक्सटर्नल लाइबिलिटीज इंक्रीज होगी तो इसके अंदर हमारे, हमारे एग्जांपल में ले लेते हैं दस हजार रुपए के डिबेंचर्स जारी किए, तो दस हजार रुपए की एक्सटर्नल लाइबिलिटीज इंक्रीज हुई। लेकिन डिबेंचर्स अगर जारी करते हैं तो हमारे पास में क्या आते हैं, फंड्स आते हैं जो उनको सब्सक्राइब कर रहे हैं उन लोगों के, और वो फंड्स जो है वो कहाँ स्टोर करेंगे, बैंक के अंदर आएंगे, बैंक में स्टोर्ड होंगे। तो अकॉर्डिंगली एक दस हजार रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा हम लोगों को बैंक के अंदर, जो कि एसेट है। नाउ accounting equation अकॉर्डिंगली क्या हो गई, 1 लाख रुपीस की कैपिटल प्लस दस हजार रुपए के डिबेंचर्स यानी एक्सटर्नल लाइबिलिटीज, एक लाख रुपए की लैंड एंड बिल्डिंग प्लस दस हजार रुपए का बैंक बैलेंस जो कि एसेट है, इंक्रीज हो चुका है। 1 lakh plus ten thousand is equal to one lakh ten thousand. Accounting equation match. ये एक बहुत बड़ा कंसेप्ट जो कि फंडामेंटल प्रिंसिपल को लेकर के चलता है, जादू भी कह सकते हैं आप लोग, क्योंकि यहाँ आपको जानकारी देखने को मिल रही है कि हमेशा ये दोनों साइड जो है वो आपको सेम मिलेगी, मैच करते हुए मिलेगी। और इन्हीं साइड्स को लेकर के if you remember your senior secondary classes, balance sheet बनती है और बैलेंस शीट में यही दो चीज़ें तो रिफ्लेक्ट की जाती हैं, हमारा लाइबिलिटीज़ वाला पोर्शन एंड एसेट्स वाला पोर्शन, दोनों साइड की टोटल बराबर आनी चाहिए। आपकी आई या नहीं आई, that is interesting fact. That's all for today's class. Thank you so much.